कई बार आपने सोचा होगा ना कि मैं एक RAM लगवा लूँ अपने computer में या अपग्रेट करने के सोच रहो या फिर अगर आप नए computer लेते हो तो उसमें आप देखते हो कि RAM खिस तरीके का लूँ या फिर अपडेट कर रहे हो पुराने computer में एक RAM लगा रहे हो तो उस टैम आपक कि तर्स सबसे पहला फंडा यहां पर आपको अपना motherboard चेक कर लेना होगा motherboard यानि कि जिस पर सारे वायर सब्सक्राइब लगाया होते हैं जिसमें RAM लगती है वही होता है motherboard होता है अब जितने आ रहे हैं उसमें double, triple और दोस्तों वो सारी चीज़े डिपेंड करती है ना आपके motherboard पे क्योंकि आपका motherboard अगर नया है अगर आप थोड़ा सा नया आप 6 साल साल पुरा ना है तो भी इसमें आपको dual channel का यहां पर आपको support मिल जागा तो अगर दो दिया ह हुआ है तो काफी अच्छी बात है तीन दिया हुए चार दिया हुए तो और ज्यादे अच्छी बात है एक दिया हुए तो आप उसको मजबूरन आपको 4GB कर रहे हैं एक लगा लेना चाहिए 8GB का जितना भी support करता है पर दोस्तों यहां पर आपको सबसे पहले यही चेक कर आपको एक 8GB का RAM अपने कमेटर में लगाना है और आपका कमेटर डूएल चैनल सपोर्ट करता है यही दो जगह दिया हुए RAM लगाने को तो कभी भी एक 8GB का RAM लेके मत लगाना आप 2-4GB के RAM लगा सकते हो उसमें भी आपको ध्यान देना है कि 4GB के 2-2 अलग-अलग जगह से नहीं लेने हैं अलग-अलग फ्रिक्वेंसी की नहीं लेने हैं फ्रिक्वेंसी लेटेंसी क्या होता है इस सब के लिए मैंने अलग से वीडियो बना दूंगा जरूर देखना तो यहां पर बहुत ज्यादा इस हुआएगा RAM को हलकी में मत लेना में अगर आप एक डूल चैन टेस्ट वहाँ पर लेटेंसी टेस्ट फ्रिक्वेंटी टेस्स सब कुछ करता है तो वह आपके कम्पूटर के लिए ज्यादा बेटर होगा ना कि एक 4-4GB के अलग-अलग दुकान से खरीदी गई या फिर अगर आप एक सिंगल RAM लगाते हो तो यहां पर आपको ध्यान देन तो यहां पर क्या होगा जैसे 4GB, 4GB का जो RAM है अलग-अलग वर्क करेगा एक ही फ्रिक्वेंसी पर बहुत ही तगड़ा वर्क करेगा और दोस्तो आपनी सूच हो जब ज़ादे लोग होंगे और एक काम को करते होंगे तो वो काम जल्दी से खतम होगा वो काम smoothly खतम हो जगा लेकिन एक काम है और उसको single एक आदमी कर रहा है एक ही बंदा कर रहा है बहुत ज़ादा हार्ड काम है तो उसमें time भी लगेगा आपका ज्यादा मैनत भी लगेगा पावर भी लगेगा तो ऐसे मैं आप slow काम करोगे अब जो दो लोग मिलके एक भारी भर कम काम को कर रहे है तो वो जल्दी कर देंगे आसानी से कर देंगे सेम यही केस आपको computer पर लगता है कि आप 4GB के अगर 2 RAM लगाते हो सेम frequency की तो यहाँ पर जो काम जितना तेज होगा ना उतना आपको एक 8GB का RAM नहीं दे पाएगा मैरे भाई यह बिल्कुल प्रूव है और बहुत तो किस 4GB का ना फिर single एक 4GB का तो सब कुछ आपको मैंने बहुत ही clear कर दिया जब भी आपका dual channel है 4 channel है तो यहाँ पर आप करो कि 2GB के लगा दो 4-4GB की 2 RAM लगा दो थोड़ी सी महंगी जरूर पड़ेगी वीडियो को बहुत ज्यादा लंबा नहीं करूँगा मैं एक वीडियो लाइक करना दोस्तों में सेयर करना चैनल को सबस्काइब जरू करना और साथ से साथ प्रेस करदना बेल आइकान दो विल टेक ना एवडियो विशाथ तब तक लिए जहन बंदे मात्रा हूं